हाई गाईज वेलकम बैक टू मैं चैनल तो कहिए कैसे हैं आप लोग आप लोग अपने अपने घरों में वैस्त होंगे मस्त होंगे और स्वस्त होंगे मैं भी अच्छी हूं तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं अपनी जो मैंने टीज की शॉपिंग की है उसका छोड़ उस ते पहले कुछ बताना चा रही थी और वहां लड़ी जोड़ी जोड़ा जूलती है मतलब ऐसा कुछ है उतना कुछ नहीं पताय उत यूपि के वहां किस तरह से आपर्व मनाया जाता है तो हमारे यह हरताल का दी होती है जो कि husband के लिए कि आता है उनकी लंबी उमर के लिए कि आता है तो वो हमारे यहां जो पर्व है वो होने वाला है 9 सप्टेमबर को तो उसके लिए shopping की है मैंने बहुत कुछ अभी भी नहीं है लेकिन फिर भी almost सारा कुछ हो चुका है तो मैंने सच आपके साथ छोटा सा vlog share कर ल का वो डिलीवरी डेट दिखा रहा था लेकिन अच्छा हुआ कि वह आज ही डिसीव हो गया मुझे तो मैंने सुच चलो आज मैं आपके लिए vlog बनाई देती हूं तो तीज के अगले दिन जिस दिन हम लोग पारन करते हैं जैसे जिस दिन वरत तोड़ते हैं उस दिन गनेश जी की मूर्ति स्थापित होती है अगर वहां इस साल भी स्थापित होगी मूर्ति तो वह तो आपके साथ मैं तो शेयर करूंगी ही तो और बहुत अच्छा अच्छा व्लोग आएगा गनेश शिर्तुर्थी में क्यूंकि वहां खीरतन वगेरा सारा कुछ होता है और हम वीडियो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजेगा भरबर के लाइक कीजे और कुछ गलतियां होती है तो आप लोग सजेशन भी दिया कीजे मुझे मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप क्यूंकि मैं आपको अपनी फैमिली मानती हूं तो फैमिली को इतना तो हक हो क्रांगवाना है तो चलिए मैं पहले दिखाती हूं पहले तो मेरा प्राइमर खतम हो गया था तो यह फिटमी का प्राइमर है मेबलीन न्यू-योक का ड्वी श्मूद नॉर्मल टु ड्राइप्राइमर विथ विटामिन इसको यूस तो नहीं किया है मैंने लेकिन पहले तो यह वाइट कलर के जो मैं दिखा रही हूं आपको यह देखिए यह से क्रीम फॉर्मूला में इसका तीज का मेकप लूक आपके साथ शेयर करूंगी तो उसमें मैं सारा कुछ आपके साथ शेयर करके बताऊंगी कि यह कैसा है प्रोड़क्त तो रिव्यू उसका मैं शादी किसमें इसको यूज करती थी जब मेरी शादी हुई थी तो मेरे मेकप बॉक्स में यही प्राइमर रहता था तो और अभी 3-4 साल से तो मैंने SQ का ही लिया है तो यह है और इसका आपको क्वाइंटिटीज की मिल जाती है 30 ml की और इसका प्राइज है 499 लेकिन अभी सेल में यह देखिए 499 तो अभी 15 अगस्ट का परपल पर सेल चल रहा था तो मुझे यह 300 कुछ ऐसे मिला है मैं आपको मेंशन कर दूंगी यहां पर सब क्या प्राइस किस प्राइस पर मुझे मिला है तो यह 300 कुछ मुझे मिला था और इसकी यूज भी 4 है 23 तक तो बहुत चल जाएगा यह तो एक साल भी चल जाए तो बहुत है यह देखिए 23 तक इसका है तो यह है और हाइड्रेट स्कीन विटमिन ए इंफ्यूज फॉर्मूला टू एड इंस्टेंड ड्यूई ग्लोई फिनिश लाइट वेट क्रीम टेक्स्च्चर तो यह है और इधर औरियो ज मुझे देख रहे हैं कि मैं आखिर बात किस से कर रही हूं तो एक तो यह हो गया मेरा फिटमी का मैंने कॉम्पैक्ट मंगवाया है और इसमें शेड मेरा है 220 नैच्रल बीज तो इसमें आपको नेट कॉंटेंट मिल जाता है 8 ग्राम का तो और फिटमी का तो कोई मतलब कि इ इसको इसकी पहचान पर सवाल उठाने के बरावर है इसका तो कोई मतलब ही बहुत काफी है तो यह है ऐसा इसको मैंने यूज किया है एक दो बर यह देखिए पता चल जाएगा आपको इसके पफ से तो यह है क्योंकि मेरा फिटमी के एक और जो पहले का कॉम्पैक्ट था अब फिनिश होने वाला था तो मैंने सुचा पहले इसको मंगवा लेते हैं तो यह है वो तो मैट ब्लस पोल्डिस पाउडर है अप टू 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 आवर ऑल कंट्रोल पाउडर डैट फिट्स योर स्कीन टोन एंड टेक्स्चर यह तो सही है इसमें बहुत सारे आपको शेड्स मिल जाते हैं जो कि इंडिएन टौन के अ टॉर्डिं आपको हर किसी के हैसला अपने अपर बहुत सारे शेड्स मिल जाते हैं तो बिल्कुल भी स्कूलन explorative की तो आप चेक आउठ कर सकते हैं हだ prakt性 Gas कर सकते हैं मुझे थोड़ी परशानी हो ती उनलाने में क्योंकि मुझे पता नहीं चलता कि मुझे मुझे यूठ टया लेना चाहिए किसा मुझे बाएट कर लिया दोक हैOh कि नॉट नॉटू वाला मैंने इस लिया है तो मैंने सोचा वही मैं बॉरहु हूंद आ कि मुझे में पता नी था कि यह मेरे सिर्टन में सभी होगा कि नहीं तो इसलिए मैंने छोटू अलम अमंगवाया है तो अब मैं इसको मंगवा सकती हूँ यह देखिए यह देखिए मेरे स्किन टोन के लिए पॉफेक्ट है यह देखिए बिल्कुल भी ज्यादा हैवी आपको नहीं लगीगा यह देखिए अभी मैंने कुछ लगाया अभी नहीं था चैरे प्राइजर लगाया है तो यह मतलब अच्छा है मेरे स्किन टोन के लिए पॉफेक्ट है बिल्कुल पॉफेक्ट है यह तो इसका मैं अगर मुझे अच्छा लगीगा तो में इसका बड़ा इसका बॉटल भी मंगवाओंगी इसमें है मैच नैचुरल टोन नैचुरल सीमलेस फिनिश यूवी प्रोटेक्शन हां तो यह तो मदब थोड़ा वो तो यूवी प्रोटेक्शन भी है मैटिफाइंग क्लेफ और शाइन फ्री लॉक शाइन हां हलका शाइन आजाता है इसमें तो थोड़ा इसको मैंने पहली भी मुझे देखा होगा जैसे कि आपको मैंने बताया था पिछले बार की मेरा मस्करा फिनिश हो गया है मतलब सूख रहा है तो मैंने फिर से मेबलीन का ही मंगवाया क्योंकि मस्करा इस से बेटर कोई नहीं हो सकता है अपने पसांद है लेकिन मेरे लिए तो यही बेस्ट है इस बार मैंने इसको वाटरप्रूफ नहीं मंगवाया क्योंकि जो मेरे पास पहले वाला मस्करा था यह यलो करड़का आता है उसको मुझे पता नहीं था वाटरप्रूफ का मतलब ऐसा होता है अगर मुझे पता होता तो मैं कभी नहीं लेती हाँ वो ब्राइड्स के लिए जाता था ना फेश वाक्स जाता था मैं अगले दिन सुबा तक वो रह जाता था अगर मैं उसको चोट वो सही नहीं है आपकी आंखों के लिए तो उसको ना ऐल से जो भी नट एल होता है उसको मैं कॉटन पर लेकिंग उस से फिर इस करती थी तो वह मुझे थोड़ा सा उस जो आराम से निकल जाए तो इसलिए मैंने इस वर मंगाया है मेबली न्यूयोक का था हाइपर कर्ड इजी वॉश यह देखिए लिखा हुआ भी यहां पर इजी वॉश तो इसका जो ब्रश है वह भी बहुत अच्छा है मैं यूस तो नहीं किया है फिर से मैं कह रहे हूं कि अपना मेकप लुक दिखाऊंगी था स्विस ब्यूटी का अल्टिमेट शैडो पैलेट और इसमें नंबर है मेरा 07 क्यूंकि मैंने बताया था कि मुझे थोड़ा कलर्फुल चाहिए था आईशाडो कि मेरे पास जितने भी कलर्स थे वो न्यूड कलर के थे तो मुझे और भी प्रोड़क्स नहीं आया थे तो मैंने शेयर नहीं किया लेकिन यह अभी मैंने डिसेंटली मंगवाया है और इसके स्वेचेस में आपको बताती हूँ कि बहुत पिग्मेंटेड है कि अधा और और दिखा दिती हूँ मैं तो यह थोड़ा मुझे चाहिए था कि थोड़ा डार्क कलर हो तो मैं आखी थोड़े कलरफुल जिसके यहां पर पिंक है थोड़ा वाइन कलर है ब्लू हो गया यह अलो हो गया यह सब है तो मैंने सोचा इसको ले लेते हैं ताकि अच्छे से एक मेकप लूक आपके साथ शे एक नेकलेस सेट मंगवाया है जो कि एमेजॉन से है सारा जितना भी प्रोड़क्ट्स है ना मेरा ओनलाइन का जो भी है वो मैं मेंचिन कर दूँगी मुझे कितने का पड़ा है यह देखिए सुखी फैशन जोएलरी का इससे आपको पता चल जाएगा कि मेरा जो आउटफिट है तीच को किस कलर का है तो यह देखिए कटें सेट का है छलब कड़न का काम है इससमें और तो वह मैं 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 Чंच कर दूँगी आपको आप देख लिजिए गा कुंदन डाकेऊ फिर चोकर सेट है यह है यह ऐसा कुछ लगेगा जो दिया हुआ है एक हुक जैसा वो इसके नीचे यह लगेगा जो कि हेवी तो है लेकिन तीस तो हर में तो अच्छा ही लगता है ऐसा तो इसके एरिंस ऐसे लगेंगे कि यह मांग टिका का सारा कुछ तो सही है लेकिन यह मुझे थोड़ा छोटा इसका लग रहा है क्योंकि यह देखे आप वेसे तो सही है का कि यह ऐसा कुछ लगेगा और है लुक है अच्छा लग रहा है यह देखिए तो आपको नेकलस देखके तो समझ में आई गया होगा कि मैं मैंने कैसा लिया है अपना जो भी आउट्पिट है तो चलिए दिखाते हैं आपको आउट्पी यह देखिए यह ऐसा कुछ है और इसके वर्क बहुत अच्छे है और देखने में यह जितना हैवी लगता है उतना ही यह लाइट वेट भी है ज्यादा हैवी नहीं है तो यह सारे पुड़े साड़ी में आपको ऐसा ही दिखेगा यह ऐसी चोटी-चोटी बूट यह देखिए यह ऐसा लगेंगें तो इसके लिए अपकी शाइन यह जैसे लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन का थोड़ा सा देखिए जैसे यह लाइट में थोड़ा सा चेंज होता है तो यह था मेरा आउट्फिट और इसकी प्राइज की बात करें तो यह मुझे मुझे थाटी नाइन हंडेड का पड़ा है तो फिर मुझे इसके उपर रेड पहनना पड़ेगा मतलब चूड़ा तो रेडी होता या फिर मरून होता है तो देखते हैं अगर वह अच्छा लगेगा इसके उपर तो आप लोग मिक्स्चर वैसे कुछ ले लो तो आप लोग मुझे सजेस्ट किजेगा तो यह था मेरा तीज का छोटा सा शॉपिंग तो अभी तो और बी जैसे मैंने बताया भी बैंगल लेने हैं और और अल्मुस्ट सारा कुछ तो होई गया बस बैंगल ही लेना है और क्यूंकि इस जो तो अगर मुझे अगर हो गया तो मैं आपके साथ पहले ही शेर कर दूगी कैसा मैंने अंगवाया है और वाइस फिर मैं जिस दिन तयार होंगी तो तो आपके साथ शेर करेंगे यह करेंगे तो चलिए यह था मेरा अच्का छूटा से व्लॉग अगर पसंद आए तो लाइक किजिएगा शेर किजिएगा कमेंट किजिएगा और नहीं आई हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब कर दिजिएगा तब तक के लिए बाबाई टेक केर द्वाम याद रखना